हाय फ्रेंड, मैं संध्या। आज मैं आप लोगों के लिए ग्लोइंग मेकअप लेके आया हूँ। इस मेकअप को मैंने कैसे रेडी किया तो चलिए मैं बताती हूँ। सबसे पहले मैंने फेशियल ऑयल लिया है गुड वाइब्स का, क्योंकि ये ग्लोइंग मेकअप है, ग्लो करने वाला मेकअप है। तो इसमें सबसे पहले मैंने फेशियल ऑयल गुड वाइब्स का यूज़ किया है, क्योंकि इसको मैं ज़्यादा अच्छा समझा, क्योंकि ठंड का मौसम है तो स्किन थोड़ा ड्राई हो जाती है, तो फेशियल ऑयल बहुत ही अच्छा है। फिर इसके बाद मैंने प्राइमर लिया है और इस प्राइमर को अच्छे से अपने चेहरे पे अप्लाई कर लेंगे। फेशियल ऑयल के बाद इसको अच्छे से अप्लाई कर लेंगे, क्योंकि फ्रेंड ये ग्लोइंग मेकअप है तो थोड़ा मुझे अपने चेहरे को ग्लोपन ज़्यादा लाना है, इसी वजह से मैंने फेशियल ऑयल सबसे पहले लगाया। फिर इसके बाद सीसी फाउंडेशन लैक्मे का लगाया मैंने, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसको डिप डिप करके अपने फेस पे लगा लूँगी। और ये मुझे फाउंडेशन बहुत ही अच्छा लगा, क्योंकि मैं जितने भी फाउंडेशन यूज कर रही हूँ फ्रेंड, तो इसमें एक अलग ही ग्लो रहता है, शाइन रहता है और ये बिल्कुल भी ड्राईपन नहीं लगता अपने मतलब मेरे चेहरे पे। मुझे बहुत ज़्यादा ये सूट करता है, मुझे बहुत ही अच्छा लगा, इसलिए मैंने सीसी लैक्मे फाउंडेशन चुना है इस मेकअप के लिए, ग्लोइंग मेकअप के लिए। जैसे कि आप देख सकते हैं बिल्कुल भी ड्राईपन नहीं है, एक अलग शाइनिंग आती है। अगर इसको आप एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से करते हो तो बहुत ही अच्छी शाइन आती है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने अभी कुछ भी नहीं लगाया, फाउंडेशन ही खाली अप्लाई किया। देखिए शाइन कितनी अच्छी है, एक और ड्राईपन नहीं है। फिर इसके बाद मैं कंसीलर लगा लूँगी। जैसे कि आप देख सकते हैं जहाँ जहाँ मुझे कंसीलर अप्लाई करना मैं वहाँ वहाँ कंसीलर अप्लाई करूँगी। तो आप देख सकते हैं कि मैं कहाँ कहाँ <laughs> मतलब कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ अच्छे से। फिर इसके बाद नोज के पास कंट्रोलिंग कर लूँगी। तो मैंने कंसीलर को अभी नहीं मिलाया, मैं सब मतलब बाद पे एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मिला लूँगी, एक अलग से मतलब सबको। तो आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से जहाँ जहाँ मुझे कंट्रोलिंग करनी थी वहाँ भी कर लिया मैंने कंट्रोल। और एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से कंसीलर को अप्लाई कर लेंगे। कंसीलर को अप्लाई करने के बाद मैं जो जो चेहरे पे लगाई हूँ उसको भी अच्छे से एक एक करके इस्तेमाल करना, ये नहीं सारा आपको इकट्ठा कर लेना है। तो आप देख सकते हैं मैंने पहले कंसीलर अप्लाई किया, फिर इसके बाद कंट्रोलिंग की है। तो देख सकते हैं कितना अच्छा मतलब चेहरा ग्लो कर रहा है। फिर इसके बाद एक सूखा पाउडर लेके जहाँ जहाँ मैंने कंसीलर अप्लाई किया था वहाँ वहाँ मैं सिर्फ ब्रश करूँगी और पूरे चेहरे पे नहीं लगाऊंगी। मैं यहाँ कम्पैक्ट नहीं यूज़ कर रही हूँ, एक लूज पाउडर लगा रही हूँ। आई मेकअप के लिए ज़्यादा मैं आई मेकअप नहीं करूँगी, क्योंकि एक ग्लोइंग मेकअप है तो ज़्यादा आई मेकअप नहीं उभर के मुझे लाना, सिर्फ एक नॉर्मल नेचुरल मतलब रहे, दिखे कि हाँ मतलब मेरा चेहरा ज़्यादा ग्लो करे, आंखें <laughs> नहीं ग्लो करे। तो एक गोल्डन शेड लेके मैंने आंखों में फिंगर की हेल्प से लगा लिया। फिर इसके बाद मैं काजल अप्लाई करूँगी। काजल मैं ऊपर की ओर ही खाली हल्का हल्का से अप्लाई करूँगी। फिर इसके बाद मैं मस्करा अप्लाई करूँगी।
और मैं आईलाइनर इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ इसमें, आईलाइनर नहीं लगा रही इसमें, क्योंकि अगर ज़्यादा भारी मेकअप, आई मेकअप कर लेंगे तो मेरा चेहरा दब जाएगा, इसलिए थोड़ा सा मुझे शाइन लानी। उसके बाद एब्रो पेंसिल लगाऊँगी, उसके बाद शेड कर लूँगी। हल्की हल्की मैंने एब्रो पेंसिल लगाई, ज़्यादा डार्क नहीं की। उसके बाद हल्के से चिक पे मतलब ब्रश कर लूँगी, एक शेड लेके, पिंक शेड लेके, ज़्यादा पिंक मुझे नहीं लगाना है। फिर हाईलाइटर लगाऊँगी, जहाँ जहाँ मैंने कंसीलर अप्लाई किया था वहाँ वहाँ मैं हाईलाइटर का उपयोग करूँगी। इसमें मैं हाईलाइटर थोड़ा अलग तरीके से लगाऊँगी। तो आपने देखा हाईलाइटर को मैंने एक चिमटी की मदद से अपने हाथों पे रख लिया, थोड़ा सा निकाल के, और उसमें दो बूंदे फेशियल ऑयल की गुड वाइब्स के डाल के एक लिक्विड हाईलाइटर बना लिया। और जहाँ जहाँ मैंने कंसीलर अप्लाई किया था, जहाँ जहाँ हाईलाइटर मतलब इस्तेमाल होता है वहाँ वहाँ मैं हाईलाइट कर लूँगी और एक ब्रश की मदद से इसको मिला लूँगी ताकि ग्लो आए। आप देख सकते हैं कितना अच्छा हाईलाइटर बनाने का तरीका मुझे बहुत अच्छा लगा अपना। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा उभर के आया हाईलाइटर। एक स्पंज से, इसी स्पंज से अच्छे से मिला लूँगी। देख सकते हैं आप कितना अच्छा ग्लो कर रहे हैं, मतलब बिल्कुल भी ड्राईपन नहीं लग रहा चेहरे पे, इतना मतलब लगा रहे हैं तब भी नहीं ड्राईपन लग रहा। एक फिर इसके बाद लिप पेंसिल लगाऊँगी। लिप पेंसिल के बाद मैं लिपस्टिक लगाऊँगी, तो क्योंकि लिपस्टिक को भी मैं थोड़ा सा ग्लोइंग करूँगी एक लिप बाम से। मेरे पास एक मतलब लिप बाम है, लिक्विड लिप बाम, तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा ये शाइन करता है। और थोड़ा जब मेकअप ग्लोइंग वाला है तो लिपस्टिक भी थोड़ा ग्लोइंग होनी चाहिए, चमकनी चाहिए। तो आप देख सकते हो जहाँ मैंने यहाँ पे हाईलाइटर अप्लाई नहीं किया था तो मैं यहाँ भी लगा ले रही हूँ। तो वीडियो कैसा लगा, मेरा मेकअप कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और मेरे चैनल पर नहीं हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेगा। मेरा मेकअप रेडी हो गया तो आप देख सकते हैं कितना ग्लो कर रहा है, तो आप ज़रूर बताइएगा। चलिए मैं मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।